नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है गणेश चतुर्थी, जो कि बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है, कहा जाता है। इस दौरान गणेश जी की पूजा अर्चना करने व उपाय करने से गणेश जी जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, वह आपकी सभी मन की इच्छाओं को पूरा करके जीवन को सफलता देते हैं। बुद्धि के देवता श्री गणेश जी के बहुत ही ज़्यादा उपाय हैं और बहुत छोटे छोटे घरेलू उपाय हैं और गणपति जी बहुत ही दयालु भी माने जाते हैं। वे अपने भक्तों की पूजा ज़रूर स्वीकार करते हैं, उन्हें आशीर्वाद देते हैं। इस बार गणेश चतुर्थी 2 सितंबर 2019 से शुरू हो चुकी है। इस दौरान कुछ विशेष और कारगर उपाय करके आप गणेश जी को बहुत जल्दी प्रसन्न कर सकते हैं। आप सभी जानते होंगे कि जब हम पूजा पाठ करते हैं तो सुपारी को जो है श्री गणेश जी का ही स्वरूप मानते हैं। शास्त्रों के अनुसार सुपारी जो कि गोल बड़ी सुपारी होती है, आपको पूजा की शॉप पे आसानी से मिल जाएगी, साबुत सुपारी कहा जाता है इसे। शास्त्रों के अनुसार सुपारी को गणेश जी के प्रतीक रूप में माना जाता है। जब कभी पूजा में गणेश जी के प्रतिमा नहीं होती है तब उनकी जगह सुपारी को स्थापित करके पूजा अर्चना की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं सुपारी के कुछ ऐसे उपाय जो बहुत जल्दी मनोकामनाओं को पूरा कर देते हैं और ये सुपारी जो है ज़िंदगी भर आपकी धन की इच्छाओं को पूरा करती है। किस प्रकार से इन उपायों को किया जाएगा, क्योंकि बहुत शुभ अवसर चल रहा है। भले ही आपने गणेश जी की स्थापना अपने घर में करी हो या ना करी हो, परंतु प्रतिमा या फोटो भी होगा आपके घर पर तो भी आप ये कार्य कर सकते हैं। और अगर प्रतिमा और फोटो नहीं होता है तो गणेश जी का मंदिर जो कि आपके आसपास होगा वहाँ पर जाकर भी आप जो है मनोकामना मांग कर इस सुपारी से अपने धन की इच्छाओं को पूरा कर सकते हैं। इसके लिए आपको गणेश चतुर्थी यानी जो ये पूरे दस दिन का समय है, इस समय पर कभी भी, मैं कहूँगी अगर कल बुधवार वाले दिन आप ये कार्य कर सकते हैं तो बहुत ही शुभ रहेगा, अन्यथा आप किसी भी दिन किसी भी समय जो है नई सुपारी बाजार से खरीद के लाए जो कि साबुत सुपारी रहेगी। और आप इस बात का ध्यान रखें कि थोड़ी बड़ी सुपारी हो और उसके आसपास किसी भी प्रकार का कोई दाग या क्रैक ना हो, अच्छी साबुत और सुंदर दिखने वाली सुपारी होनी चाहिए। अगर गणेश चतुर्थी के पूजन के समय एक लाल कपड़े पर एक श्री यंत्र रखा जाए और उसके बीच में एक सुपारी रखें तो श्री गणेश जी को प्रसन्न करने का ये बहुत अचूक उपाय है। माता लक्ष्मी भी आपके घर पर विराजमान होगी, क्योंकि विघ्नहर्ता गणेश जी जो हैं, लक्ष्मी जी चंचल होती हैं और अगर उनके साथ में गणेश जी की स्थापना करके पूजा अर्चना की जाए या उन लक्ष्मी जी का कोई भी मंत्र या कोई भी साधना की जाए तो आपकी वो साधना के बाद जो है लक्ष्मी जी आपके घर आकर जल्दी से नहीं जाती हैं, वो वहीं स्थायी हो जाती हैं। इसीलिए सदैव लक्ष्मी जी की पूजा के साथ में गणेश जी को रखना बहुत ज़रूरी होता है और वो रिद्धि सिद्धि और शुभ लाभ के भी दाता होते हैं। <clears throat> तो जब आप लक्ष्मी जी के साथ श्री गणेश जी की सुपारी स्वरूप प्रतिमा को रखेंगे तो आपके जीवन में जो विघ्न है, जो धन को लेकर विघ्न है, वो टलते जाएंगे। इसके अलावा आपको क्या करना है, धन प्राप्ति के लिए गणेश जी के साथ सुपारी का भी पूजन करें। इसके बाद इस कपड़े को लपेटकर अपनी तिजोरी में रख लें, घर में कभी भी धन की कमी नहीं आएगी। लाल कपड़े के साथ अगर आप ऑरेंज रंग का कपड़ा यूज़ करते हैं लाल कपड़े के स्थान पर, तो आपको जो है संपत्ति का सुख मिलने लगता है। अगर आपको चाहिए कि आपका खुद का घर बन जाए, ज़मीनी सुख चाहिए, तब आप ऑरेंज रंग का कपड़ा लेंगे। कपड़ा कितने भी मीटर हो, चौकोर कपड़ा, परंतु कपड़ा नया होना चाहिए और सूती होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद श्री यंत्र रखें, गणेश जी रखें और आप सुपारी से, हल्दी कुमकुम से उनकी पूजा अर्चना करें। और अगर आपको गणेश जी का कोई बीज मंत्र आता है तो बीज मंत्र जो है आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो मन से ही मनोकामना मांगे। और इसके बाद इस सुपारी को वहीं रात भर रखने, रखे रहने दें। अगर आप मंदिर में जाकर ये कार्य कर रहे हैं तो गणेश जी के चरणों में ये रखें और वहाँ से जो है एक फूल या अगर उनका सिंदूर आपको मिल जाता है तो वो, अगर आपको वहाँ से कोई प्रसाद मिलता है तो वो थोड़ा सा उस पर रखकर आप उन सभी चीज़ों को घर पर लाके अपने मंदिर में ओवरनाइट यानी पूरी रात वहीं रखा रहने दीजिए। सुबह स्नान करके, स्वच्छ कपड़े पहन के, पूजा अर्चना करके, दीप धूप बत्ती दिखाकर आप जो वो कपड़ा है पूरी श्रद्धा के साथ आपकी जो भी मनोकामना हो, जैसे आपको पाँच हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये या एक लाख रुपये किसी व्यक्ति से लेना है तो मन में उस व्यक्ति का नाम लेकर कहें कि ये मेरा पैसा दे दें। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई संपत्ति चाहिए या आपको कोई घर खरीदना है तो उस घर का चित्रण अपने दिमाग में सोचिए और कहिए कि मुझे ये, ये मेरा नाम, आपका पूरा फुल नेम ले लीजिए, आपका डेट ऑफ बर्थ बोल दीजिए और उसके बाद बोल दीजिए कि मुझे जैसे जो भी एड्रेस हो उस घर का, आ, आ, कोई भी एड्रेस हो, आप वो एड्रेस के साथ पूरी कॉलोनी का नाम और वो स्थान का नाम लेते हुए कहें कि मुझे घर प्राप्त हो जाए। या अगर आप घर की, आपने घर लेना है परंतु आपको पता नहीं कौन सा घर लेना है तो मकान की आप जो है मनोकामना मांगें। वहीं रिश्तों को लेकर मांगना चाहते हैं तो सेम दोनों का नाम लीजिए और उसके बाद कहिए कि मेरी ये मनोकामना पूर्ण हो जाए, हमारा प्रेम जो है सफल हो जाए या हमारा प्रेम विवाह हो जाए या जो भी अड़चने आ रही हैं आपकी कृपा से वो अड़चने समाप्त हो जाएं। भाइयों और बहनों, जब आप धन की इच्छा मांगते हैं तो आपको सदैव इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप प्रभु से कभी भी धन की इच्छा मांगते हैं किसी भी चीज़ को लेकर, तो आप कभी भी तामसिक चीज़ों की जो है मनोकामना नहीं मांगेंगे। तामसिक जैसे लॉटरी होती है, सट्टा होता है, उसके लिए जो है सिद्धियां और उसके लिए जो क्रियाएं होती है वो अलग होती हैं और उनके मंत्र अलग होते हैं। अभी हम जो है बात कर रहे हैं प्रभु श्री गणेश की, तो गणेश जी से जब भी आप मनोकामना मांगेंगे तो किस प्रकार से धन मांगेंगे? आप कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि प्रभु मैं सुपारी रख रहा हूँ तो मुझे एक लाख की लॉटरी लग जाए या मुझे एक लाख रुपया कहीं से मिल जाए। आप कोई कार्य नहीं कर रहे परंतु आपकी इच्छा एक लाख रुपया कमाने की है, दस लाख रुपया या एक करोड़ कमाने की है। आप कैसे इच्छा मांगेंगे? आप बोलेंगे कि विघ्नहर्ता गणेश जी, बुद्धि के दाता, रिद्धि सिद्धि के दाता, आप सदैव जीवन में शुभ लाभ देते हैं। आप कृपया मुझे इतनी बुद्धि मेरी तेज करें और मेरे जो कर्म है उन्हें साफ करें, साथ ही साथ मुझे इतना बुद्धिशाली और बलवान बनाए, या आप कह सकते हैं कि मुझे इतना मेहनती बनाए कि मैं अपनी मेहनत से इस समाज में अपना नाम सम्मान करूं और साथ ही साथ जो धन में आ रही जितनी भी अड़चने हैं वो मेरी समाप्त हों और मुझे चारों दिशाओं से धन की प्राप्ति हो मेरी बुद्धि और मेरी मेहनत के बल पर। आप ये जो इच्छाएं हैं अपने, ये जो आप बोल हैं अपनी भाषा में अपने अनुसार जो है इसे बदल सकते हैं, परंतु आपका जो आ, मन की इच्छा होगी या मोटिव जो होगा वो केवल ये होगा कि आपको प्रभु से सिर्फ इतना कहना है कि जो भी आप करें वो आपकी मेहनत, आपकी कला और आपकी बुद्धि से ही आपके पास धन आए, क्योंकि जो बुद्धि और कला से धन आता है वो सदैव जीवन में बना रहता है। एक बार अगर श्री गणेश की कृपा आप पर बन गई और आपने कोई भी कार्य करा है तो वो बिना विघ्न के जीवन भर चलेगा। परंतु आप केवल इतनी इच्छा मांगेंगे कि मुझे एक लाख रुपए मिल जाए तो वो एक लाख आएगा भी उतनी ही स्पीड से और जाएगा भी उतनी ही स्पीड से और आपको पता भी नहीं लगेगा। तो आपका मोटिव यहाँ पर क्या रहेगा? स्थायी धन को अपनी ओर आकर्षित करना। स्थायी धन को आकर्षित कैसे कर सकते हैं? कभी भी आप स्थायी धन के लिए कोई भी अमाउंट नहीं बोलेंगे। हो सकता है आपके जीवन में आपको बहुत ज़्यादा पैसा मिलने वाला हो, परंतु आपकी मन की इच्छा आपको पता ही नहीं और आपसे बोले कि मुझे पचास हज़ार या एक लाख या दो लाख मिल जाए, तो आपकी वो जो इच्छा है पूर्ण तो होगी परंतु वो अधूरी पूर्ण होगी। तो आप इसलिए आप क्या करेंगे, आप ये बोलेंगे कि मेरा कामकाज अच्छा चलने लग जाए या जो चंचल लक्ष्मी है वो स्थायी हो जाए, हम मेहनती हो जाए, हमारी बुद्धि इतनी तेज़ हो जाए कि हम हम अच्छे प्रकार से धन कमा सकें। और हाँ, जब भी आप ये उपाय करने के बाद धन के मार्ग आपके खुलते हैं तब आपको किसी भी रूप में छोटा-छोटा दान ज़रूर करना है। आप कन्याओं को टॉफ़ी, चॉकलेट्स दे सकते हैं, गरीब बच्चों में चिप्स बिस्किट का दान कर सकते हैं, कपड़ों का दान कर सकते हैं। क्षमता अनुसार अगर ज़्यादा धन आता है तो आप क्षमता अनुसार ज़्यादा भी कर सकते हैं, परंतु यहाँ बेसिक मैं बता रही हूँ, ज़्यादा अगर आप आसपास दान नहीं कर सकते हैं तो काली चींटियों को शक्कर और आटा मिलाकर जो है इस चीज़ का दान आप ज़रूर करें। आप जानवरों की सेवा करें या जानवरों को रोटी डालें या पक्षियों को दाना डालें, परंतु आपको एक दान अपने जीवन में ज़रूर करना है और उसका नियम बनाना है, तभी आपके धन के मार्ग जो हैं आसानी से खुलेंगे और आपको जीवन में कभी भी किसी भी चीज़ की कमी नहीं आएगी। भाइयों और बहनों, आपने सुपारी ली है, आपने जो कार्य कर दिया, आप तिजोरी या पर्स में रख सकते हैं, परंतु पर्स में रखने से इसलिए मनाही है क्योंकि हम कई बार ऐसी जगहों पे जाते हैं जहाँ पर जो है अशुद्धता हो जाती है। तो आप क्या करेंगे, सबसे जो आ, सफल उपाय मैंने देखा है वो होता है आपके घर का मंदिर या घर की ऐसी जगह जहाँ पर आप दिया बत्ती करते हो, भले बहुत बड़ा मंदिर ना हो, एक चित्र भी होगा तो भी कार्य चल जाएगा। किसी भी देवी देवता का चित्र हो, आपके गुरु का चित्र हो, ओम का चित्र हो, या आपने सिर्फ स्वास्तिक बना रखा हो वहाँ पर, तो भी ये कार्य करेगा। आपको क्या करना है, आपके घर की या आप रेंट पे रहते हैं तो रूम की, आप किसी के साथ रहते हैं तो जहाँ आप सोते हैं वहाँ की उत्तर दिशा की ओर आप जो है कंपास जो फ़ोन्स में आजकल आते हैं आपको इजीली पता लग जाएगा, या तो ईस्ट पूर्व दिशा देख लीजिए या फिर आप उत्तर दिशा देख लीजिए। उत्तर दिशा में आपको क्या करना है, दीवार से लगाकर जो आपने चित्र या फोटो जो भी रखा हो उनके सामने अगर चांदी का कोई पात्र आपको मिल जाता है, आपके पास अगर चांदी का पात्र होता है तो उसमें सुपारी रख दीजिए। चांदी का पात्र नहीं है तो चांदी की अंगूठी हर किसी के पास होती है, तो अगर हो सके तो नई चांदी की अंगूठी खरीद कर या चांदी का सिक्का लेकर उसके ऊपर वो ये जो सुपारी है इसे स्थापित कर कर 21 चावल के दाने रखकर सिंदूर अर्पित कर कर वहीं रख दीजिए। डेली आप उसको दीप धूप जो है दिखाइए। आप अगरबत्ती लीजिए जो कि गुलाब की अगरबत्ती आप लेंगे और उसके बाद जो है आप डेली सिर्फ देखकर अपनी मनोकामना को उनके सामने कहिए। आप देखेंगे जितने भी ब्लॉकेजेस हैं, मनी ब्लॉकेजेस हैं, सारे रिमूव होते जाएंगे, अबंडेंस आता जाएगा, आपके जीवन में वेल्थ आती जाएगी, बहुत सारे धन के मार्ग जो है अपने आप खुलने लगेंगे। बहुत छोटा सा उपाय, परंतु ये बहुत कारगर और बहुत सिद्ध उपाय है, क्योंकि श्री गणेश जी का समय अभी इस समय पर आप ये उपाय करते हैं तो आपको अपने आप ही जो है इसकी जो पॉजिटिविटी है या आपको खुद ही अपने आप अंदर फीलिंग आएगी कि आपके धन के मार्ग खुलने वाले हैं। अब यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जाता है कि इंटरव्यू कैसे क्लियर करें या एग्ज़ाम कैसे क्लियर करें, या फिर हम जो है किसी कार्य पर जा रहे हैं, किसी ऐसी डील पर जा रहे हैं जो कि हमारा कार्य बनना ही चाहिए, तो कार्य बनने के लिए विघ्नहर्ता श्री गणेश जी से आप कैसे कार्य क्षेत्र में सफलता के लिए वो करेंगे प्रार्थना। आपको क्या करना है, श्री गणेश जी के सामने दो हरी इलायची जो कि खुशबू वाली और छोटी और बिना दाग वाली इलायची हो, आप उसे ले लीजिए। और उसके बाद में आपको क्या करना है, दो सुपारी, सुपारी भी जो है बिना दाग वाली होनी चाहिए। इसे आप पीले कपड़े में बांध कर या हरे कपड़े में बांध कर जो है आप श्री गणेश जी के सामने रखकर, और गणेश जी की अगर आरती गा सकते हैं तो आरती, या फिर कोई बीज मंत्र अगर गा सकते हैं तो बीज मंत्र आप जो है कहेंगे 108 बार। और अगर नहीं कर सकते हैं तो आपको गणेश जी का चालीसा जो है आसानी से कहीं भी पुस्तक मिल जाएगी, गणेश जी का चालीसा जो है इसके सामने कहें। अब आपका जैसे कार्य आप 5 तारीख को जाने वाले हैं या इंटरव्यू आपका 5 तारीख को है, तो ये कार्य आप 1 तारीख से या 31 जो तारीख होगी उसी से शुरू कर देंगे, मतलब पाँच छः महीने सॉरी पाँच छः दिन पहले से आप ये जो कार्य है शुरू कर देंगे। और आपको डेली ये जो है सुपारी और इलायची वहीं रखे रहने देना है। और जिस दिन आपको इंटरव्यू पे जाना है उस दिन आपको अच्छे से नहा धोकर तैयार होकर जैसे पूजा पाठ करते हैं और गणेश जी का चालीसा पढ़ते हैं, वैसे पढ़ने के बाद आप ये जो पोटली आपने बनाई है, जब भी आप कार्य की सफलता के लिए जाएं तो इसे अपनी जेब में रख कर चले जाएं। ये जो कार्य है आपका, उस कार्य में आ रही जितनी भी विघ्न होंगे उन्हें हटा देगा और आपका कार्य जो है आपको सफलता की ओर लेकर जाएगा।
आप जो है, जैसे आपको लगता है कि आप मेहनती हैं, आप आप करते हैं परंतु आपका कार्य नहीं हो पाता है, यानी आप डिज़र्व करते हैं पर वो कार्य आपका हो नहीं पाता है, तो ये जो उपाय है आपके उन सभी विघ्नों को दूर कर देगा। और ये बहुत छोटा सा उपाय है, आप भले करके देख लीजिए। दो इलायची और दो सुपारी आपको लेनी है और पाँच छः दिन पहले से जैसे आपको तारीख पता लग जाती है कि आपको इस समय पर इस कार्य पर जाना है, उससे पहले ही आप ये जो है कार्य करना चालू कर दीजिए। और मैं कहूँगी इस पोटली को सभी को अपने घर में बनाकर रखना चाहिए। जब भी आप किसी कार्य पर जा रहे हो तब इस पोटली को अपने साथ में लेकर जाइए, आपका कार्य जो है बहुत आसानी से बन जाएगा। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।